गुजरात के स्कूल हमने जितने करने थे ठीक कर दिये, इससे अच्छे जिसको स्कूल चाहिए वो दिल्ली चला जाए। तो अब गुजरात के लोग दिल्ली में जिसने स्कूल किये हैं, उसी को गुजरात बुलाएंगे, आप देखेंगे। आपने मुलाकात लिधियती। अगर वो इन स्कूलों में घूम जाएं, अभी जिस स्कूलों में बैठके आपसे बात कर रहा हूँ, यह भावनगर का स्कूल है, शिक्षा मंतरी जी इसी शहर से हैं, अगर वो खुद इस स्कूल में घूम जाएं तो रात को नीद नहीं आएगी, ऐसे सड़े हुए स्कूल देखके, यह स्कूल का एक कमरा ऐसा नहीं है, जहां मोटे मोटे मकडी के खुब सारे जाले न लगे हो, वाश्रूम अगर मिल जाए, टॉयलेट मिल जाए, साथ-साथ घंटे के लिए टीचर साते हैं, महिलाए टीचर साती हैं, आप साथ घंटे टीचर को इतने सड़े गुजरात सरकार अने जितू वागानी पर शिक्षन मामले प्रहारो करया हता। कर दिये, इससे अच्छे जिसको इस्कूल चाहिए, वो दिल्ली चला जाए। तो अब गुजरात के लोग दिल्ली में जिसने इस्कूल किये हैं, उसी को गुजरात बुलाएंगे, आप देखिए। मैं तो शिक्षा मंत्री जी के इलाके में आया हूँ, शिक्षा मंत्री जी के इलाके में तो एक-एक इस्कूल चमकते हूँ हो सकता था। और उनको बता धा दो दिन बाद हो रहा है, तो यहां इतने बुरी हालत है, वो बता दें फिर कहां-कहां उनके इस्कूल अच्छे हैं, मैं वहां भी चला जाओंगा देखने के लिए। मनिश सिसोदियाए जितुवा घाणीना ए निविदननों पण उल्लेख कर्यों हतो, जहमा तेमने कहिऊ हतू, के जिमने गुजरातनी शिक्षणनी स्थिती सारी ना लागती होई, तेओ बीजे जता रहे। छला घणा समय थी, आमादमी पार्टी, गुजरातना शिक्षण, अनेतिनी स्थिती ने मुद्दो बनावीने सरकार ने घेरी रही छे, जोके गुजरात सरकार नों कहवू छे, के राज्ये मां शिक्षण मांटे भाजब सरकारे घणा कामों कर्या छे।